ये घुला हुआ अंडा तो बिल्कुल नहीं है इसलिए आप इस चीच को बनते पहली बार देखोगे जोंकि इस लिक्विट को कलचुल में चिपका कर उपर सालू भर कर पेक कर दिया जाता है लेकिन ये जानकर हेरान रह जाओगे कि ये चावल का डिस आग में सेक कर नहीं ब पानी में धोया जाएगा तब जाके ये चाई रोटी बनेगा